गुड इवनिंग फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज पाइथन की इस Practical क्लास में अगला टॉपिक हम डिस्कस करेंगे। आपके सिलेबस में ये टॉपिक्स दिए गए हैं, Practical टॉपिक्स, जिनको हम प्रीवियस क्लासेस में डिस्कस कर रहे थे। तो आज का टॉपिक क्या है, आज का कौन सा एक्सपेरिमेंट हम करके दिखाने वाले हैं, ये चीज़ें हम देख लेते हैं। तो देखिए, लास्ट टाइम हमने एक्सपेरिमेंट नंबर थ्री कंप्लीट किया था और आज हम एक्सपेरिमेंट नंबर फोर कंप्लीट करेंगे। अब इसका पहले कॉन्सेप्ट आप समझ लीजिए, जैसे कि इसमें लिखा गया है write a program to multiply two numbers by repeated addition. Example यहाँ पे दिया गया है। तो जो लोग आज इस समय हमारे साथ लाइव जुड़े हुए हैं, अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो आप क्लास के लास्ट में पूछिएगा, आप सभी के साथ हम डिस्कस करेंगे। तो इसका एग्जाम्पल पहले समझ लीजिए कि ये पार्टिकुलर प्रॉब्लम को हम किस तरह से प्रोग्रामिंग के थ्रू सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पे देखिए लिखा गया है six into seven, six into seven. तो अगर सिक्स इंटू सेवन करना चाहते हैं तो इसका आप डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर सकते हैं। दूसरा ऑप्शन क्या हो सकता है, आप सिक्स को सेवन टाइम ऐड कर देंगे, जैसे कि यहाँ पे दिया गया है। तो बस आपको यही करना है, जिन नंबर्स को हमें मल्टीप्लाई करना है, ये मान लीजिए नंबर वन है और ये नंबर टू है, तो इसको हमें यहाँ पे write a program to multiply two numbers by repeated addition. Repeated addition means आपको कुछ इस स्टेप को फॉलो करते हुए इसका सोल्यूशन निकालना है, मीन्स इसको मल्टीप्लाई करके सॉल्व करना है। ओके, आप में से कई सारे लोग हमें कमेंट सेक्शन में या फिर अल, अल, हमारे पेड कोर्स के ग्रुप में मैसेज करते हैं, सर प्रैक्टिकल्स के अलग से वीडियोस प्रोवाइड कर दीजिए। तो देखिए, प्रैक्टिकल्स के वीडियोस हम प्रोवाइड कर रहे हैं, आपके पेड कोर्सेज में मिलते रहेंगे, बट इन वीडियोस को आप तभी समझ पाएंगे, इन क्लासेस को आप, Practical क्लासेस को आप तभी समझ पाएंगे जब आपका सिलेबस कंप्लीट होगा, क्योंकि इनको इम्प्लीमेंट करने के लिए कुछ कॉन्सेप्ट यूज किए जाते हैं। लूप हो गया, if else statement हो गया, या कोई भी कॉन्सेप्ट अगर हम प्रोग्रामिंग का यूज करते हैं प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, तो अगर आपने सिलेबस नहीं कंप्लीट किया तो इन टॉपिक्स के बारे में आपको आइडिया नहीं होगा, ये कॉन्सेप्ट आपको नहीं पता होंगे, तब तक आप इन प्रोग्राम्स को समझ नहीं पाएंगे। तो Practical एग्जाम के आपको अलग से कोई तैयारी करने की रिक्वायरमेंट नहीं है। जब आप पूरा सिलेबस कंप्लीट कर लेंगे तो सिलेबस में जो भी आपके प्रैक्टिकल बेस्ड टॉपिक्स हैं, हमने आपके पेड कोर्स में उन सभी को प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करके दिखाया है। ये एक्स्ट्रा Practical की क्लासेस हैं, तो आप इनको भी ज्वाइन करते रहिए। बट ये क्लासेस आपके लिए तभी हेल्पफुल हो सकते हैं जब आप पूरा सिलेबस कंप्लीट कर लेंगे, तभी आप इनके प्रोग्रामिंग कॉन्सेप्ट को समझ पाएंगे। चलिए अब इसको देखते हैं सॉल्व कैसे करना है। कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ चुका है कि इसका पर्टिकुलर प्रॉब्लम क्या है, इसको हम सॉल्व कैसे करेंगे। तो यहाँ पे हम आइडियली ओपन करते हैं, एक नई फाइल बना लेते हैं और इस पे अब हम प्रोग्रामिंग का कॉन्सेप्ट लिखेंगे। हमारा बेसिक एम क्या है, जैसे कोई नंबर है सिक्स, दूसरा एक नंबर है सेवन, इसको मल्टीप्लाई करना चाहते हैं सेवन से, तो इसको हमें कुछ इस तरह से सॉल्व करना है, six plus six plus six plus six plus six, mean seven times यहाँ पे सिक्स होना चाहिए, प्लस सिक्स और प्लस सिक्स, कुछ इस तरह से हमें इसका मल्टीप्लाई करके निकालना है।
रिपीटेड एडिशन को यूज़ करके हमें मल्टीप्लाई करना है। चलिए इसको सॉल्व कैसे करेंगे, तो सबसे पहले हम दो नंबर्स यूजर से इनपुट लेंगे जिनको वो मल्टीप्लाई करना चाहता है। तो यहाँ पे मान लीजिए हम num1 नाम से एक हमने वेरिएबल ले लिया और इसमें हम यूजर से इनपुट लेंगे और ये वैल्यू हमारी इंटीजर टाइप की होनी चाहिए, तो यहाँ पे इंट कर देते हैं। सिंपल वही फंक्शन हम यूज करेंगे, इनपुट। इसके बाद ब्रैकेट में कुछ मैसेज दे देते हैं, जैसे enter first number something, enter first number, ये हमने यहाँ पे एक मैसेज दे दिया। इसको जस्ट क्लोज कर देंगे। इसी सेम लाइन को हम कर लेते हैं कॉपी। अब देखिए, अगर आपने प्रोग्रामिंग का थियरी कॉन्सेप्ट नहीं पढ़ा होगा तो आपको समझ में नहीं आएगा मैंने यहाँ पे इंट क्यों लगाया है और इनपुट क्यों लिखा है, ये इनपुट क्या है। तो आप जब प्रोग्रामिंग कॉन्सेप्ट पढ़ लेंगे, स्टडी कर लेंगे, तभी आपको ये सारी चीज़ें समझ में आएंगी। अब दूसरा हमारे पास वेरिएबल है num2 और इसमें हम सेकंड नंबर इनपुट कर लेते हैं। जैसे फर्स्ट क्या है, इसमें लिखेंगे second, second number, enter second number. जब हमारा प्रोग्राम रन होगा तो सबसे पहला मैसेज आएगा ये यूजर फर्स्ट नंबर इनपुट कर देगा, जैसे कि सिक्स, और दूसरा जैसे ही सिक्स इनपुट करेगा फिर से ये मैसेज आएगा इंटर सेकंड नंबर, तो वो यहाँ पे जैसे कि सेवन या समथिंग कोई भी नंबर इनपुट कर सकता है। तो ये जस्ट मैसेज के लिए यूजर से इनपुट लेने के लिए स्टेटमेंट लिखा गया। यहाँ पे मैंने इंट क्यों लगाया है, क्योंकि Python Programming में जो इनपुट आता है वो स्ट्रिंग के फॉर्म में आता है, तो उसको हमें नंबर मीन्स इंटीजर नंबर में कन्वर्ट करने के लिए टाइप कन्वर्जन हम यहाँ पे यूज कर रहे हैं। तो जिस फॉर्म में जो हमारा इनपुट आ रहा है उसको किस पर्टिकुलर फॉर्म में हमें चेंज करना है, किस टाइप की वैल्यू में चेंज करना है, वो यहाँ पे इसका डेटा टाइप लिखा गया है। तो हमने हमें इसे इंटीजर फॉर्म में लेना है क्योंकि इंटीजर नंबर्स पे हम मल्टीप्लाई अप्लाई करेंगे। चलिए ये स्टेप हो गया। इसके बाद अगला स्टेप देखिए, एक वेरिएबल हम ले लेते हैं I इक्वल वन। आप यहाँ पे इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए फॉर लूप भी इस्तेमाल कर सकते हैं और वाइल लूप भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोनों एक एक बार करके हम आपको बता देंगे। फॉर लूप अगर इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए कैसे इस्तेमाल करना है या फिर वाइल लूप को यूज करके हम इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम वाइल लूप यूज करते हैं, उसके बाद आपको फॉर लूप के थ्रू बताएंगे। आ, इन दोनों नंबर्स का जो मल्टीप्लाई का रिजल्ट आएगा उसको हम एक ml नाम के वेरिएबल में सेव कर लेते हैं। इसकी इनिशियल वैल्यू कर देते हैं जीरो। ml में क्या आएगा, दो नंबर्स को मल्टीप्लाई करने का जो रिजल्ट आएगा उसको ml वेरिएबल में सेव करेंगे। इसकी इनिशियल वैल्यू हमने जीरो रखी। चलिए यहाँ पे अब हम क्या करेंगे, वाइल एक लूप यूज कर लेते हैं और ये लूप में कंडीशन क्या देंगे। वाइल क्या होता है, एंट्री कंट्रोल लूप होता है। लूप स्टार्ट होने से पहले यहाँ पे कंडीशन टेस्ट होगी। तो यहाँ पे एक कंडीशन हम दे देते हैं I less than equal to num two. Num two यहाँ पे जैसे मैंने एग्जांपल लिया था सेवन, तो इसको आप कुछ टाइम के लिए num1 मान लीजिए और इसको हम मान लीजिए num2, ये नंबर टू है। मीन्स ये वाला जो नंबर है वो कितने टाइम ऐड होगा इस नंबर पे डिपेंड करता है। अगर यहाँ पे सेवन है तो ये सेवन टाइम ऐड करना पड़ेगा हमें मल्टीप्लाई निकालने के लिए। अगर यहाँ पे एट आएगा तो इसको एट टाइम ऐड करना पड़ेगा इस फर्स्ट वाले नंबर को।
तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये लूप हमारा चलेगा जितना आप इनपुट करेंगे नंबर टू में, मींस नम टू में आप जो इनपुट करेंगे उतने टाइम्स हमारा ये लूप चलना चाहिए। तो लेस देन इक्वल टू यहाँ पे नम टू कर दिया हमने, ब्रैकेट क्लोज करेंगे, कॉलन लगाएंगे, इसके बाद इंटरगेट कर लेते हैं और यहाँ पे एक वेरिएबल यूज़ कर लेते हैं एम एल, एम एल जिसके अंदर हम इसका रिजल्ट स्टोर करने वाले हैं, इक्वल एम एल प्लस क्या करना है हमें नम वन, नम वन में क्या है सिक्स, मान लीजिए यूजर इनपुट करता है सिक्स, ये हमारा फर्स्ट नंबर है, तो हम यहाँ पे नम वन कर देंगे। ये जब जितनी बार लूप चलेगा उतनी बार एम एल के अंदर नम वन ऐड होता जाएगा, बार बार ये ऐड होता रहेगा। और ये लूप कितने टाइम्स चलेगा, जो हमारा नम टू में जो भी इनपुट होगा, मीन्स अगर सेवन है तो ये सेवन टाइम लूप चलेगा, मीन्स सिक्स को सेवन टाइम ऐड कर दिया जाएगा। जस्ट बहुत बेसिक एग्जाम्पल है, बहुत बेसिक सा प्रॉब्लम है। इसके बाद हर एक स्टेप में हम आई की वैल्यू को प्लस करते जाएंगे, equal plus I plus one. Her step में जितनी बार ये लूप चलेगा उस जस्ट लूप चलने के बाद हर बार ये आई की वैल्यू को हम प्लस वन कर लेंगे। यहाँ पे इसको एक और तरीका भी होता है, आगे बताएंगे कैसे इसको लिख सकते हैं। एक और तरीका है जैसे आई प्लस इक्वल वन, ये भी लिख सकते हैं, आई प्लस इक्वल वन। आप चाहें तो ऐसे लिख सकते हैं, या फिर आप चाहें तो यहाँ पे लिख सकते हैं I equal I plus one, ये भी आप लिख सकते हैं। ठीक, अब ये लूप हमारा हो गया कंप्लीट। जब ये लूप टर्मिनेट हो जाएगा तो उसके बाद हमें क्या करना है, फाइनली हमें एम एल के रिजल्ट को प्रिंट कर लेना है। मींस इसमें जो रिजल्ट आएगा उसको प्रिंट कर लेंगे। तो यहाँ पे हम प्रिंट स्टेटमेंट यूज करेंगे, प्रिंट, और इसमें एम एल की वैल्यू को प्रिंट कर लेते हैं। अब इस प्रोग्राम को रन करके देखते हैं कि आउटपुट हमारा क्या आ रहा है। ओके किया हमने। इस फाइल को हमें सेव करना होगा पहले किसी पर्टिकुलर नेम से। जब भी आप कोई भी पाइथन में आईडीएल पे फाइल क्रिएट करते हैं तो उस फाइल को हमें किसी पर्टिकुलर नेम से सेव करना है। जैसे हम इसको पी फोर नाम से सेव करते हैं, डॉट पी वाई। पी वाई क्या होता है, पाइथन फाइल का एक्सटेंशन होता है, इसको जस्ट हमने सेव कर दिया। अब ये प्रोग्राम एग्जीक्यूट होगा और स्क्रीन पे सबसे पहला मैसेज आएगा इंटर फर्स्ट नंबर। देखिए यहाँ पे क्या आ रहा है, इंटर फर्स्ट नंबर। तो इंटर फर्स्ट नंबर, मान लीजिए हम यहाँ पे अभी फर्स्ट नंबर में थ्री ले लेते हैं, ठीक है। Enter second number, second number में हम क्या कर देते हैं, यहाँ पे फोर इनपुट कर देते हैं। अब ये थ्री को फोर से डिवाइड करेगा, मीन्स अगर हम थ्री को फोर टाइम ऐड कर देंगे तब भी वही सेम रिजल्ट आएगा, और अगर हम थ्री को फोर से डिवाइड करते हैं तब भी वही सेम रिजल्ट आएगा। चलिए इसको हम जैसे इंटरगेट करेंगे, देखिए यहाँ पे क्या आ रहा है, ट्वेल्व ट्वेल्व रिजल्ट आ रहा है, मीन्स ये बिल्कुल सही प्रोग्राम चल रहा है और आउटपुट हमें सेम मिल रहा है।
दोबारा से आप चाहें तो इसको दोबारा से भी एग्जीक्यूट करके देख सकते हैं। इस बार हम कुछ दूसरा इनपुट दे देंगे, जैसे यहाँ पे सिक्स और सेवन दे देते हैं, तो इसका भी आप रिजल्ट निकाल सकते हो। इसको मैंने अभी वाइल लूप को यूज करके बताया है, इसको फॉर लूप के थ्रू कैसे कर सकते हैं वो भी आपको आगे बताएंगे। जैसे फर्स्ट नंबर हमारा हो गया सिक्स और सेकंड सेकंड नंबर हो गया सेवन, तो आप देखिए यहाँ पे सेवेंटी फोर्टी टू इसका राइट आंसर हो जाएगा फोर्टी टू। तो ये प्रोग्राम बिल्कुल सही चल रहा है। तो आप ऐसे प्रोग्राम्स बना सकते हैं, इस पर्टिकुलर प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आप इस तरह से प्रोग्राम्स लिख सकते हैं। चलिए इसमें थोड़ा सा और बदलाव कर लेते हैं। इस प्रॉपर सिस्टमेटिक तरीके से एक आउटपुट आप दिखाना चाहते हैं तो आप इसमें कुछ मैसेज भी ऐड कर सकते हैं, आउटपुट के साथ में कुछ मैसेज भी you, आ, यूज कर सकते हैं। जैसे मल्टीप्लिकेशन ऑफ कुछ मैसेज भी डाल सकते हैं यहाँ पे, मल्टीप्लिकेशन ऑफ समथिंग हमने यहाँ पे लिखा, और इसके बाद हम चाहें तो फर्स्ट और सेकंड नंबर को भी आप प्रिंट कर सकते हैं। ये आप पे डिपेंड करता है कि आप क्या करना चाह रहे हैं। तो मान लीजिए हम यहाँ पे नम वन को भी प्रिंट कर देते हैं। नम वन प्रिंट करने के बाद हम चाहते हैं कि यहाँ पे आ, कुछ इसको प्रॉपर टाइप कर देते हैं तो आपको बेटर तरीके से समझ में आएगा कि हम एक्चुअली यहाँ पे करना क्या चाह रहे हैं। नम वन हो गया, इसके बाद यहाँ पे एंड हम यूज़ कर लेते हैं। जितना भी यहाँ पे डबल कोट्स में लिखेगा एज अ मैसेज वो स्क्रीन पे आएगा, उसकी वैल्यू कोई प्रिंट नहीं होगी। और इसके बाद हम नम टू लिख देते हैं, नम टू और कॉमा लगाएंगे, सिंगल कोड के अंदर इज लिख देते हैं। जब ये प्रिंट होके आएगा तब आपको स्क्रीन पे ऑटोमेटिक चीज़ें समझ में आएंगी कि बेसिकली यहाँ पे क्या हो रहा है, ये फॉर्मेट हमने क्यों लिखा है। एक बार इसको फिर से रन करके देखते हैं। देखिए जब आउटपुट आएगा तो क्या लिखा होगा, मल्टीप्लिकेशन ऑफ नंबर वन में जो आप इनपुट करेंगे वैल्यू होगी, मीन्स वो नंबर होगा, एंड नम टू की जगह पे क्या होगा, जो यूजर नंबर टू इनपुट करता है वो आ जाएगा इज, और एम एल मीन्स इसका मल्टीप्लिकेशन का जो रिजल्ट है वो आपकी स्क्रीन पे प्रिंट हो जाएगा। ओके करते हैं, इसको रन करेंगे। ये कॉन्सेप्ट आपको तभी समझ में आएंगे जब आप अपना पूरा सिलेबस कंप्लीट कर लोगे। अगर आप पूरा सिलेबस नहीं कंप्लीट करते हैं तो ये चीज़ें आपको समझ में नहीं आएंगी। एक जगह पे कॉमा मैंने मिस किया है यहाँ पे। तो आप सब आपके पेड कोर्स के अंदर जो भी वीडियो लेक्चर्स प्रोवाइड किए गए वन बाय वन सारे वीडियो लेक्चर्स को आप अच्छे से कंप्लीट कर लीजिए, तभी आप आ, इन प्रैक्टिकल को समझ पाएंगे, या फिर आपका प्रैक्टिकल एग्जाम जो होगा उसमें आप तभी प्रैक्टिकल्स के दिए गए टॉपिक्स को आप सॉल्व कर पाएंगे, प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर पाएंगे जब आपने सिलेबस कंप्लीट किया होगा। अगर आप सिलेबस नहीं कंप्लीट करते हैं, चाहते हैं कुछ प्रोग्राम्स हम देख लेंगे, तो प्रोग्राम का कॉन्सेप्ट आपको समझ में नहीं आएगा। अब देखिए यहाँ पे क्या आ रहा है, इंटर फर्स्ट नंबर। तो इंटर फर्स्ट नंबर में जैसे हमने सिक्स इनपुट कर दिया और सेकंड नंबर में हमने सेवन इनपुट कर दिया। अब देखिए यहाँ पे आउटपुट जो आ रहा है प्रॉपर तरीके से आउटपुट आ रहा है। इसमें लिखा हुआ है मल्टीप्लिकेशन ऑफ सिक्स एंड सेवन is, और यहाँ पे क्या लिख के आ रहा है फोर्टी टू। तो जस्ट ये मैसेज हम यहाँ पे फॉर्मेट करने के लिए इस कोड में थोड़ा सा बदलाव कर रहे थे। तो I hope ये वाला सिंटेक्स आपको समझ में आ चुका होगा। इस प्रिंट स्टेटमेंट के अंदर हमने ये सारी चीज़ें क्यों लिखी थी।
ये वेरिएबल नेम है तो जहाँ पे भी वेरिएबल रहेगा उसकी वैल्यू उस जगह पे प्रिंट हो जाएगी। बाकी डबल कोट्स में जो हमने लिखा है वो just as a message add हो जाएगा और ये पूरा एक साथ एक लाइन में प्रिंट हो जाएगा। चलिए इसको हमने सॉल्व किया अभी वाइल लूप के थ्रू। अगर हम इसको फॉर लूप के थ्रू सॉल्व करना चाहते हैं तो कैसे सॉल्व करेंगे वो भी आप देख लीजिए। तो यहाँ पे वाइल लूप हम हटा देते हैं कुछ टाइम के लिए और फॉर लूप स्टार्ट कर लेते हैं। फॉर आई इन, इस आई को हमें यहाँ से हटाना है। अब ये जो आपका फॉर लूप है वो कितने टाइम्स चलना चाहिए डिपेंड करता है कि आपका सेकंड नंबर क्या है। जैसे आप इनपुट लेते हैं four by four into five, आप फोर इंटू फाइव को मल्टीप्लाई करना चाहते हैं तो आप इसको, ये किसके इक्वल में होगा, four plus four plus four, means आप फोर को फाइव टाइम्स जब ऐड करेंगे या फिर आप फोर को फाइव से मल्टीप्लाई कर दें सेम रिजल्ट आता है। तो मीन्स हमारा जो लूप है, जो हम यहाँ पे फॉर लूप लगाएंगे वो कितने टाइम चलना चाहिए, वो कितने टाइम चलना चाहिए वो डिपेंड करता है कि आपका सेकंड नंबर क्या है। जैसे ये फाइव है, सेकंड नंबर क्या है, फाइव है, तो ये फोर टाइम जो फोर लिखा गया ये कितने टाइम्स होना चाहिए, फाइव टाइम्स होना चाहिए। सॉरी यहाँ पे फोर हो गया, वन टू थ्री फोर फाइव, तो ये फाइव टाइम्स फोर लिख दिया हमने। चाहे तो इसको ऐड कर लें या फिर इनको मल्टीप्लाई कर दें, सेम रिजल्ट मिलेगा ट्वेंटी। इससे भी आपका आउटपुट क्या आएगा, ट्वेंटी आएगा। तो ये हमारा जो लूप चलेगा वो इस नंबर पे डिपेंड करता है कि आपका सेकंड नंबर क्या है। तो बस यही यहाँ पे यूज करने वाले हैं लिमिट के लिए। तो फॉर में हम यहाँ पे क्या करेंगे, फॉर आई इन, और यहाँ पे लिखते हैं रेंज, रेंज ब्रैकेट के अंदर क्या करेंगे, नम टू डाल देते हैं, नम टू, और ब्रैकेट क्लोज करेंगे, सेमी कॉलन लगा लेते हैं। अब अगर हम इस प्रोग्राम को रन करेंगे तो देखिए क्या आता है आउटपुट में। सबसे पहले फर्स्ट नंबर हमें इनपुट करना है, फिर सेकंड नंबर इनपुट करना है, उसके बाद आउटपुट आ जाएगा। फर्स्ट नंबर हमारा फोर है और सेकंड नंबर है फाइव, तो यहाँ पे देखिए क्या आ रहा है आउटपुट, ट्वेंटी। तो आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए फॉर लूप का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और आप चाहें तो वाइल लूप का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दोनों लूप का इस्तेमाल करके आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो आप इस प्रोग्राम को कहीं पे नोट कर लीजिए, आपके सिलेबस में दिया गया, आपके सिलेबस का ही टॉपिक है। तो ऐसे जितने भी प्रोग्राम्स आपके सिलेबस में दिए गए हैं, कोशिश कीजिए आप इनको खुद से सॉल्व करने की, और अदरवाइज जो हमारी प्रैक्टिकल क्लासेस होती हैं उनको आप ज्वाइन करते रहिए। आपके सिलेबस में आप नीचे की तरफ जाएंगे, पेज नंबर 44 पे आपको ये टॉपिक्स देखेंगे जिसमें Python Programming से रिलेटेड प्रैक्टिकल असाइनमेंट्स के टॉपिक्स कुछ दिए गए हैं। तो ये हो गया एक्सपेरिमेंट नंबर फोर। एक्सपेरिमेंट नंबर फाइव की बात करें तो ये बहुत बेसिक एक्सपेरिमेंट है, बट थोड़ा सा लेंदी प्रोग्राम होगा। इसको सॉल्व करने के लिए थोड़ा सा नंबर ऑफ लाइंस जो होंगी हमारे प्रोग्राम में वो ज़्यादा होंगी, तो इसको हम नेक्स्ट क्लास में, अगली क्लास में डिस्कस करेंगे। मे बी कल क्लास होगी, कल शाम को साढ़े नौ बजे, तो आप सभी ज्वाइन कीजिएगा।
एक्चुअली जो पेड कोर्सेज के बच्चे हैं वो काफ़ी लापरवाह हो गए हैं। ऑनलाइन क्लास में या लाइव सेशंस में हमारे साथ बहुत कम बच्चे जुड़ते हैं। जब तक आप इंटरेक्टिव क्लासेस नहीं ज्वाइन करते हैं, आपके जो भी डाउट्स हैं उनको आप हमारे साथ डिस्कस नहीं करते हैं, तो कहीं ना कहीं चीज़ें सही से आप तैयारी नहीं कर पाएंगे। तो आप सिलेबस कंप्लीट कर कीजिए, सबसे पहले सिलेबस बेस्ड वीडियो सारे देख लीजिए। कोई भी डाउट होता है तो जब हमारी Practical क्लासेस होती हैं तो आप कुछ पूछना चाहते हैं, डिस्कस करना चाहते हैं, तो आप हमारे साथ इस लाइव क्लास में डिस्कस भी कर सकते हैं। तो आप सब एक बार ट्राई कीजिएगा एक्सपेरिमेंट नंबर फाइव को सॉल्व करने का, अदरवाइज हम नेक्स्ट क्लास में इसका सोल्यूशन बताएंगे कैसे सॉल्व होता है। बहुत बेसिक एग्जांपल दिया गया है, बट इसको लिखने के लिए थोड़ा सा आपको लॉजिक यूज करना पड़ेगा। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए bye bye, thank you, thank you for watching.